जय हिंद दोस्तों। इन sparsh पेंशनर्स की होगी पेंशन वापस, Bank करेगा Recovery. जी हां दोस्तों, अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये मामला आखिर है क्या, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मुझे कल एक डिफेंस पेंशनर्स का व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया। उन्होंने जो है मुझे एक इमेज भेजी, वो एक मेल आया हुआ था और उन्होंने मुझसे पूछा कि आखिर ये है क्या। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको वो ईमेल दिखाता हूं, उसके बाद बताऊंगा कि आखिर ये सारा का सारा मामला है क्या। तो दोस्तों आप बोर्ड पर एक ईमेल देख रहे होंगे जो कि एक डिफेंस पेंशनर्स को प्राप्त हुई है Bank में जाकर के। आपको इसका हेडिंग भी नजर आ रहा होगा, recovery of pension paid for the month of January February 2022 in the account of migrated to Sparsh PCDA pension CPPC defence. तो दोस्तों ये जो है सीपीपीसी डिफेंस से जो है एक मेल आई है Bank के लिए। आप यहां पर Bank का नाम भी देख रहे होंगे, हालांकि मैंने उसको जो है काटा हुआ है। तो आप इसमें देखिए क्या लिखा हुआ, dear sir, with reference to the captioned subject please find the below mentioned pension account of your branch. तो इन्होंने एक ब्रांच के लिए जिसमें कि उन डिफेंस पेंशनर्स का खाता था, पेंशन खाता था जिसमें उनकी पेंशन आती थी, तो उनके लिए जो है सीपीपीसी की तरफ से जो है यह मेल आई। वहां पर जो है नाम लिखे हुए हैं कुछ डिफेंस पेंशनर्स के, आप देख भी रहे होंगे नाम उनके, जो है यहाँ पर अकाउंट नंबर लिखे हुए हैं और उनके जो है पीपीओ नंबर भी यहाँ पर लिखे हुए हैं। अब थोड़ा दोस्तों अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है मैं आपको दिखाता हूं कि इन्होंने क्या लिखा हुआ है सीपीपीसी ने उस Bank ब्रांच के लिए। These pension account has been migrated to Sparsh PCDA pensions from January 2022, but pension has been paid to these pensioners for January 2022 and February 2022 from both CPPC and Sparsh PCDA pension. यानी कि सीपीपीसी का कहना है कि जो ये पेंशनर है, जो मैंने आपको ऊपर लिस्ट दिखाई थी, तो इन पेंशनर्स का जो है पेंशन डेटा sparsh में माइग्रेट हो चुका है जनवरी में, लेकिन जनवरी और फरवरी की जो पेंशन है इनकी Bank के द्वारा भी इनके खाते में डाल दी गई है और पीसीडीए sparsh की तरफ से भी जो है इनके खाते में पेंशन डाल दी गई है जनवरी और फरवरी माह की। We have stopped marked pension PPO of the said pensioners with remark migrated to Sparsh PCDA pension. तो उन्होंने जो है इनके पीपीओ को मार्क कर दिया, अकाउंट को मार्क कर दिया है कि इनका जो है पेंशन डेटा sparsh में माइग्रेट हो चुका है।
We have also lien marked in the pension account for excess paid amount of the January 2022 and February 2022, यानी कि इन्होंने जो है एक लियन मार्क कर दिया है। तो दोस्तों ये जो लियन मार्क्ड होता है Bank किसी के अकाउंट में तब करता है जब जो है गलती से किसी के अकाउंट में कोई अमाउंट चला गया होता है, तो लियन मार्क्ड Bank की तरफ से कर दिया जाता है और लियन मार्क करने से जो है उतना अमाउंट जो है फ्रीज हो जाता है, आप उस अमाउंट को निकाल नहीं सकते, ना उसको ट्रांसफर कर सकते हो। तो जैसा कि इन्होंने लिखा ही है कि जो इनको एक्सेस अमाउंट पे की गई है जनवरी और फरवरी की पेंशन के रूप में, तो उसको जो है इन्होंने लियन मार्क कर दिया है। We request branch to kindly recover excess paid pension as per lien amount. तो उन्होंने जो है सीपीपीसी ने Bank को लिखा है कि कृपया करके इस अमाउंट को जो है kindly recover excess paid pension, यानी कि जो इनको ज्यादा पेंशन 2 महीने की इनके खाते में डाल दी गई है उसको जो है रिकवर किया जाए एज पर लियन अमाउंट, जितना इन्होंने जो है इसको लियन किया है। In lump sum from pensioner and inform us suitably, कि पेंशन के खाते से यह किया जाए और सीपीपीसी को इस बारे में इन्फॉर्म किया जाए। वैसे तो दोस्तों मैंने पहले सुना नहीं है कि Bank और PCDA SPARSH दोनों की तरफ से पेंशनर को पेंशन क्रेडिट हो चुकी है। इसका मतलब यह हुआ कि यह बहुत ही ज्यादा मिनिमम केस हुए हैं। लेकिन दोस्तों हो सकता है आप में से भी किसी के साथ में यह जो है केस हुआ हो कि Bank से भी और SPARSH PCDA की तरफ से भी जो है आपके खाते में पेंशन जो है डाल दी गई हो, तो दोस्तों उसमें Bank Recovery जरूर करेगा, उस अमाउंट को लियन मार्क करेगा, आपको भी सूचित किया जाएगा। तो दोस्तों यदि आपके साथ भी ऐसा होता है तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, आप Bank में जाकर इस चीज को क्लियर तरीके से पता कर सकते हैं कि आखिर यह हुआ क्या है, वो आपको ये सारी चीजें बता देंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपके लिए यही जानकारी लेकर आया था कि ऐसा भी जो है डिफेंस पेंशनर्स के साथ में हो रहा है या SPARSH माइग्रेटेड पेंशनर के साथ में हो सकता है। तो दोस्तों स्वस्थ रहें, मस्त रहें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो उसे लाइक शेयर कर सकते हैं, कोई क्वेरीज हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का घंटा दबा सकते हैं ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।